Hey guys, welcome back to Study Medium channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Uttarakhand BSc nursing entrance exam 2024 के बारे में। इसका फॉर्म कब शुरू होने वाला है, इसका प्रवेश परीक्षा कब तक होगी, ठीक है, इसकी फॉर्म भरने की जो फीस होती है वो कितनी लगती है, इसमें कुल सीटों की संख्या कितनी होती है, सरकारी कॉलेज पाने के लिए कितना मार्क्स चाहिए, सब कुछ जानकारी मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसा क्वेश्चंस बैंक देने वाला हूं जिसमें सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस शामिल हैं। अगर आप उसको पढ़ लेते हो तो उससे बाहर एक भी क्वेश्चंस नहीं पूछा जाएगा। कैसे डाउनलोड कर पाओगे आपको वीडियो के लास्ट में पता चलेगा। ओके, तो हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जितने भी उत्तराखंड के स्टूडेंट्स हैं जो ट्वेल्थ कर रहे हैं या फिर ट्वेल्थ पास कर चुके हैं वो इस फॉर्म को भर पाएंगे। ट्वेल्थ में आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी subject होना कंपलसरी है, जिसमें से बायोलॉजी मेनली देखा जाता है, ठीक है। और ट्वेल्थ में मिनिमम 45% मार्क्स आपको लाना पड़ेगा और फॉर्म भरते वक्त आपका एज 17 ईयर होना चाहिए। ये सारी अगर आप में खूबी है तो आप इस फॉर्म को भर पाओगे। ओके, इस फॉर्म को भरने के लिए फ़ीस कितनी लगती है, तो जब ये फॉर्म रिलीज होगा तो आपको फ़ीस देना पड़ेगा, एग्ज़ाम फ़ी, और वो कैटेगरी वाइज अलग अलग होता है। जैसे कि जनरल, जनरल हो गए, ओबीसी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, ये सभी कैटेगरी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको फॉर्म भरने के लिए दो हज़ार रुपये लगेंगे, ठीक है, दो हज़ार फॉर्म का फ़ी रहेगा। इसके अलावा एससी और एसटी कैटेगरी के जितने भी स्टूडेंट्स रहेंगे उनको वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है, पंद्रह सौ रुपये लगेंगे ये फॉर्म भरने का फीस। ओके, उसके बाद ये फॉर्म को आप भर दोगे, उसके विद इन वन मंथ आपको एक एग्ज़ाम देना पड़ेगा, एंट्रेंस एग्ज़ाम, ठीक है। वो एग्ज़ाम आपका जो होगा वो दो घंटे का एग्ज़ाम होगा, ठीक है। एग्ज़ाम का टाइम मैं बता दूँ, दो घंटे रहेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम में आपको क्वेश्चंस कितने पूछे जाएंगे, तो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे हंड्रेड। प्रत्येक सही आंसर करने पे आपको एक नंबर मिलेगा, तो हंड्रेड सही करोगे तो आपको हंड्रेड नंबर मिलेंगे, मतलब टोटल फुल मार्क्स हो गए हंड्रेड, ठीक है। अगर आप गलत करते हो तो नेगेटिव क्या काटा जाएगा, नेगेटिव मार्क कितना रहता है, तो नेगेटिव नहीं रहता, जीरो रहता है। तो कितना भी अगर आप गलत करोगे तो कोई भी आपका मार्क्स डिडक्ट नहीं होने वाला, ठीक है। उसके बाद लैंग्वेज, पेपर का लैंग्वेज किस तरह से होता है, तो हिंदी लैंग्वेज रहेगा और इंग्लिश रहेगा, दोनों ही लैंग्वेज रहेगा। इस तरह का आपका पेपर होगा, ठीक है। अब सिलेबस की बात कर लें, जो एग्ज़ाम होगा उसमें जो हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो किस तरीके से कौन-कौन से सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे, तो फिजिक्स, फिजिक्स से रहेंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस, केमिस्ट्री से रहेंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस, बायोलॉजी से रहेंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस, इंग्लिश ग्रामर से रहेंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस और नर्सिंग एप्टीट्यूड से रहेंगे ट्वेंटी क्वेश्चंस। ठीक है, यहाँ पे देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये तीन जो है इसका लेवल क्या रहेगा, एलेवेंथ और ट्वेल्थ। जो आपने एलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़ा वही लेवल से क्वेश्चंस रहते हैं। पैटर्न क्या रहेगा, N C E R T, N C E R T pattern पे आधारित क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है, तो एन सी ई आर टी का एलेवेंथ ट्वेल्थ का तीन तीन छः बुक्स है, अगर आप उसको पढ़ लेते हो तो आपका सिलेबस कवर है। उसके बाद आपको इंग्लिश ग्रामर पढ़ना पड़ेगा बीस नंबर का और नर्सिंग एप्टीट्यूड, ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम स्टूडेंट्स क्या करते हैं, ये जो है नहीं पढ़ते हैं क्योंकि इनका कंटेंट आपको मिलता नहीं है और आपको ये भी पता नहीं चलता है कहाँ से पढ़े कैसे पढ़े, इसलिए मेनली स्टूडेंट्स छोड़ देते हैं। तो अगर इसको आप छोड़ दोगे तो 80 नंबर का अगर आप एग्ज़ाम दोगे तो उसमें से आप पास नहीं कर पाओगे, क्योंकि मैं आपको कट ऑफ अभी बताऊंगा। 80 नंबर में अगर आप एग्ज़ाम दोगे तो पास करना मुश्किल है। आपको अगर सीट चाहिए गवर्नमेंट में तो आपको सारा सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो एन सी ई आर टी में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को दिक्कत होता है पढ़ने में, क्योंकि वहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस नहीं होते हैं और आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं। तो इसके लिए मैंने क्या किया, एन सी ई आर टी का पूरा जो छः बुक है उसको मैंने कंप्लीट ऑब्जेक्टिव में कन्वर्ट कर दिया है। ठीक है, ये दस हज़ार क्वेश्चंस बैंक में आपको पूरा ऑब्जेक्टिव में कन्वर्ट कर दिया, प्लस उसमें इंग्लिश ग्रामर के भी एक हज़ार क्वेश्चंस डाल दिए और नर्सिंग एप्टीट्यूड के भी क्वेश्चंस डाल दिए। ठीक है, और पंद्रह साल का प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चंस डाल दिए। तो ये वाला क्वेश्चंस बैंक अगर आप ले लेते हो और पढ़ लेते हो तो आपका इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, अधिक जानकारी के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करो, इसकी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। ओके, अब मैं बात कर लेता हूँ कट ऑफ का। जैसे मैंने अभी बताया कि अगर आप एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ते हो तो नहीं होगा, इसका रीज़न क्या है, देखो उसका रीज़न है कट ऑफ। तो मेनली जो है कट ऑफ कितना देखा जाता है, तो कट ऑफ जो है वो मेनली देखा जाता है अभी तक 55 प्लस अभी तक देखा गया है, 55 प्लस मेनली कट ऑफ देखा गया है। इतना जिनका भी आता था उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता था। ठीक है, लेकिन 2024 में क्या होगा, कंपटीशन तो बढ़ रही है, तो क्या यही कट ऑफ रहेगा? बिल्कुल नहीं। 2024 में आप मान के चलो 60 तक तो कट ऑफ जाएगा ही। ठीक है, ये एक्सपेक्टेड मैं बता रहा हूँ, ठीक है, एजम्पशन कर रहा हूँ कि इतना तक तो जाएगा, मिनिमम 60 जाएगा। अब देखो आपको 60 नंबर लाना है, ठीक है, 100 में तो आसानी से आ सकता है, लेकिन अगर आपको हम बोले 60 नंबर लाना है 80 में तो ये मुश्किल है। 80 इसलिए क्योंकि मैंने एक सब्जेक्ट छोड़ दिया, जैसे आप लोग सोचते हो ना कि एक सब्जेक्ट नहीं पढ़ेंगे, नर्सिंग एप्टीट्यूड या फिर इंग्लिश नहीं पढ़ेंगे, मुझे नहीं आता है, तो अगर आप छोड़ देते हो तो यहाँ पे टोटल मार्क्स ही 80 हो जाएगा। वो 80 में 60 लाना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन 100 में 60 लाना आसान है। तो जो 100 का तैयारी करेगा उसका 60 आसानी से आ जाएगा, लेकिन जो 80 से तैयारी करेगा उसको नहीं होगा। यही मैं पहले ही बताया हूँ, ठीक है। तो इसलिए आपको पांचों सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, तभी आपका 60 प्लस आएगा। और 60 से जितना ज़्यादा ऊपर लाओगे आप ही का बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। चलो यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखो मैं सीटों की बात कर लेता हूँ थोड़ा। सीट, तो सीट जो होती है उत्तराखंड में दो टाइप के होते हैं, एक स्टेट कोटा होता है, ठीक है, एक स्टेट कोटा होता है, एक होता है मैनेजमेंट कोटा। दोनों में अंतर क्या है कि दोनों में थोड़ा सा चार्ज का अंतर है। अगर स्टेट कोटा से आप करते हो तो आपको चार्ज कितना लगेगा पर ईयर, मैं आपको बता दूं ऑलमोस्ट sixty one thousand, sixty one thousand per year इस तरह से खर्चा होता है। और मैनेजमेंट कोटा से करोगे तो आपको पड़ेगा सेवेंटी टू थाउजेंड के करीब पर ईयर, ठीक है। यही अंतर, मैनेजमेंट कोटा से सेवेंटी टू थाउजेंड चल जाता है और स्टेट कोटा से सिक्सटी वन थाउजेंड चल जाता है, ठीक है, ये अंतर है। तो इसीलिए सबको ट्राई करना है कि स्टेट कोटा वाला ही आपको सीट मिल जाए, ठीक है। तो स्टेट कोटा में सीट कितनी होती है, स्टेट कोटा की मैं बता दूं, स्टेट कोटा में सीट ऑलमोस्ट बहुत कम होती है, दो सौ पैंतालीस, ये फुल्ली गवर्नमेंट सीट है, ठीक है, दो सौ पैंतालीस गवर्नमेंट सीट होते हैं और बाकी स्टेट कोटा में आते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है कि ये वाला सीट आपको किसी भी तरह से लेना है, ओके। अब मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार चौबीस में ये फॉर्म कब तक आएगी। तो फॉर्म आने का जो एक्सपेक्ट डेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है मार्च। मार्च में आपको फॉर्म देखने को मिलेगा आपके वेबसाइट में, ठीक है। और एग्ज़ाम कब तक होगी, तो एग्ज़ाम जो होगी वो होगी विद इन वन मंथ, मतलब अप्रैल, ठीक है, अप्रैल में आपका एग्ज़ाम होगा। तो इसकी तैयारी हमारे ऐप में स्टार्ट हो चुकी है। अगर आप हमारे कोर्स से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी जुड़े। हमारा ऐप का नाम है Study Medium, प्ले स्टोर में मिल जाएगा और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाके ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे आपको दिखेगा सफलता बैच, ठीक है, सफलता बैच। यहाँ पे सभी subject की तैयारी कराई जाएगी, जिसमें भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड, पांचों subject का तैयारी करा दिया जाएगा। सभी टाइप के क्लासेस मिलेंगे, Live Class, वीकली टेस्ट, सब कुछ मिल जाएगा। और एक साल तक पढ़ाया जाएगा सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये में। सिर्फ एक बार आपको पेमेंट करना होता है, उसके बाद आपका कोई फ़ी नहीं लिया जाएगा, कंटिन्यूसली आप उसको पढ़ोगे। और मुझे लगता है कि सबसे सस्ता यही कोर्स होने वाला आपके लिए, क्योंकि इससे सस्ता आपको कोई कोर्स नहीं दिखेगा। तो कंप्लीट तैयारी पांच subject का सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये में हो रही है, तो इससे सस्ता कुछ नहीं हो सकता। सभी लोग जाओ, इसको ज़रूर कोर्स को परचेज कर लो, इसमें हंड्रेड परसेंट गारंटी का आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए इस हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करो। उसके अलावा मैं जो बताया नर्सिंग एप्टीट्यूड की तैयारी कहाँ से करोगे, ठीक है, तो सिर्फ नर्सिंग एप्टीट्यूड ही नहीं, ऑल subject की मैं आपको एक ऐसा नोट्स देने वाला हूँ जो आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। हमारे ऐप में आपको दिखेगा एक दस हज़ार Objective Questions का क्वेश्चंस बैंक, ये आप देख सकते हो दस हज़ार, ठीक है। दस हज़ार जो है वो सेलेक्टेड है, एक्चुअली ये दस हज़ार नहीं, ये कम से कम पचास हज़ार में से चुन चुन के दस हज़ार सेलेक्ट किया गया है, जो कि एक रामबाण है। इतना ज़्यादा अगर आप पढ़ लेते हो तो इससे बाहर पूछ ही नहीं सकता, मार्केट में कोई किताब नहीं है जो इससे बाहर आए, ठीक है। सारा क्वेश्चन इसमें है, ऑल Previous Year Question सब कुछ डाला गया है। इसमें आपको फिजिक्स के क्वेश्चन मिलेंगे, केमिस्ट्री के मिलेंगे, बायोलॉजी मिलेंगे, इंग्लिश भी मिल जाएगा और नर्सिंग एप्टीट्यूड भी मिल जाएगा। बहुत सारे लोगों को पता नहीं इंग्लिश ग्रामर में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, तो सारा इंग्लिश ग्रामर आपको यहाँ पे मिल जाएगा, सारा नर्सिंग एप्टीट्यूड मिल जाएगा। ऑब्जेक्टिव माध्यम में रहेगा। सबसे बड़ी बात है कि दसों हज़ार क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। ये आपको सिर्फ और सिर्फ मिलेगा एक सौ निन्यानवे रुपये में। इतनी सस्ती और इतना अच्छा चीज़ आपको कहाँ मिलेगा? एक सौ निन्यानवे रुपये कुछ नहीं है। सभी लोग जाओ इसको कर, खरीद लो, हमारे ऐप में ये भी मिल जाएगा, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करो, व्हाट्सएप करो, या फिर अगर आपके पास पेमेंट करने का तरीका नहीं है तो आप डायरेक्ट किसी और के द्वारा पेमेंट करा दो इस हेल्पलाइन नंबर पर और कॉल कर दो, हमने पेमेंट करा दिया, हमें कोर्स चाहिए, हमें क्वेश्चन बैंक चाहिए, तो आपको हमारी टीम क्वेश्चन बैंक दे देगी, ठीक है, और कोर्स भी दे देगी। तो बहुत सस्ती है, पाँच सौ निन्यानवे में कोर्स मेरा, एक सौ निन्यानवे में क्वेश्चन बैंक मेरा, और क्या ही चाहिए। सभी लोग जाओ ऐप को डाउनलोड करो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ऐप का नाम है Study Medium. तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। जैसे ये फॉर्म आएगी सबसे पहले हमारे चैनल में पता चलेगा, तो चैनल को SUBSCRIBE करके जरूर रख लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।